और उधर दक्षिण भारत में तेलंगाना में हैदराबाद की गलियों में जो ओवैसी ब्रदर्स हैं वो घूम रहे हैं, दोनों भाई पार्टी उम्मीदवारों को जिताने के लिए पैदल मार्च कर रहे हैं। आप जानते हैं तेलंगाना में तीस नवंबर को वोटिंग है।
आप तमाम से अपील है, तीस नवंबर को मजलिस वोट देकर कामयाब करिए।
चुनावी प्रचार में ओवैसी ब्रदर्स, आगे आगे असदुद्दीन, पीछे पीछे अकबरुद्दीन। ओल्ड सिटी हैदराबाद के चंद्रायणगुट्टा की गलियों में माइक बड़े ओवैसी ने संभाल रखा है, लेकिन दाव पर छोटे ओवैसी की किस्मत। यूं तो चंद्रायणगुट्टा सीट पर अकबरुद्दीन ओवैसी विजय का पंच लगा चुके हैं, लेकिन जीत का सिक्सर लगाने के लिए बड़े भाई ओवैसी भी खूब पसीना बहा रहे हैं।
आप तमाम से अपील है, मजलिस वोट देकर कामयाब करिए।
चंद्रायणगुट्टा में भले ही अकबरुद्दीन का सिक्का चलता हो, लेकिन यहां से बाहर उनकी पहचान ओवैसी के भाई और विवादित बयानों से ही प्रचलित है। व्यस्त चुनाव प्रचार के बीच अकबरुद्दीन ने पहली बार किसी न्यूज चैनल को इंटरव्यू दिया, जिसमें अपनी छवि के उलट वो नाप तोल कर बोलते हुए नजर आए और मुसलमानों के मुद्दे पर कांग्रेस को उन्होंने कटघरे में खड़ा किया।
आज मुसलमानों की जो हालात है इस पर इससे कोई इनकार नहीं कर सकता और हर वक्त जब भी कांग्रेस कमज़ोर होती है तो इसकी तारीख़ रही है कि वो फिसादात करवाई।
असदुद्दीन ओवैसी के बेटे सुल्तान सलाउद्दीन और अकबरुद्दीन ओवैसी के बेटे नूरुद्दीन ओवैसी ए I am I am की पदयात्रा में शामिल हो रहे हैं। ABP news ने जूनियर ओवैसी की राजनीति में एंट्री पर सवाल किया तो अकबरुद्दीन ने फैसला जनता पर छोड़ दिया।
तो वक्त ही बताएगा, वक्त ही फैसला करेगा, काबिल बनेंगे, अवाम चाहेगी और उसके बाद में वक्त ही जवाब दे सकेगा, मैं अभी तो नहीं दूंगा।
फिलहाल तो तेलंगाना की जनता को अकबरुद्दीन के सियासी भविष्य पर फैसला सुनाना है। A I am I am B R S के साथ मिलकर चुनाव लड़ रही है। माना जा रहा है पिछली बार के मुकाबले कांग्रेस इस बार मजबूत चुनौती दे रही है, इसीलिए ओवैसी ब्रदर्स एक साथ मैदान में नजर आ रहे हैं।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना favourite show free time पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।